खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क। सुशांत सिंह राजपूत से जुड़े ड्रग्स मामले की जांच में जुटी NCB को बड़ी सफलता हाथ लगी है। NCB ने मुंबई के खार एरिया से सुशांत के करीबी दोस्त कुणाल जानी को गिरफ्तार कर लिया है, जो काफी वक्त से फरार चल रहा था। दिवंगत एक्टर सुशांत सिंह राजपूत से जुड़े ड्रग्स मामले में NCB ने अब होटल व्यवसायी कुणाल जानी को गिरफ्तार किया है। कुणाल चूंकि सुशांत के करीबी दोस्त रहे हैं, ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि अब कुछ नए खुलासे हो सकते हैं। सुशांत के बारे में भी कुछ नई जानकारी मिलने की संभावना जताई जा रही है। बता दें कि सुशांत सिंह राजपूत की 14 जून 2020 को मौत हो गई थी। वे अपने फ्लैट में मृत पाए गए थे। इसके बाद तीन जांच एजेंसियों ने केस की कमान अपने हाथों में ले ली। सीबीआई, ईडी और NCB ने मिलकर सुशांत केस की जांच की। जांच के दौरान ड्रग्स एंगल सामने आया तो अफरा तफरी मच गई। ड्रग्स मामले में NCB ने सुशांत की कथित गर्लफ्रेंड rhea vhakraborty से पूछताछ की और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। हालांकि कुछ दिन बाद ही उन्हें जेल से बेल पर रिहा कर दिया गया था। सुशांत से जुड़े ड्रग्स मामले में NCB ने कई बॉलीवुड हस्तियों से पूछताछ की, जिनमें दीपिका पादुकोण से लेकर सारा अली खान और रकुल प्रीत सिंह का भी नाम शामिल है। इस मामले में सुशांत सिंह राजपूत की खास दोस्त rhea vhakraborty को मुख्य आरोपी बनाया गया। सुशांत की मौत के बाद उनके पिता ने rhea vhakraborty पर आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगाते हुए पटना में एफआईआर भी दर्ज करवाई थी। वहीं कुछ महीने पहले NCB ने इस मामले में siddharth pithani को गिरफ्तार किया था। सुशांत की मौत के बाद उनकी जिंदगी से जुड़े कई लोगों का नाम मीडिया में आया था, जिसमें से एक नाम पिठानी का भी था। रिपोर्ट्स के मुताबिक सुशांत की बॉडी को पहली बार सिद्धार्थ ने ही घर के अंदर पंखे से लटके हुए देखा था। इसके बाद उन्होंने पुलिस और हॉस्पिटल को फोन किया। गिरफ्तारी के बाद से ही siddharth pithani जेल में हैं। कुछ हफ्ते पहले ही उन्होंने कोर्ट में अपनी जमानत की अर्जी दी थी, जिसे रिजेक्ट कर दिया गया था।
सब्सक्राइब करें ABNEWS INDIA के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।